हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज 18 सितंबर 2023 की दो बड़ी खबरें हम डिस्कस करने वाले हैं। एक आई है AFT दिल्ली से, जो एक्स पे बासठ सौ को लेकर है, और वो एक खबर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है सभी पेंशनर्स के लिए। दूसरी खबर, परमवीर चक्र विजेता का धाकड़ भाषण रेवाड़ी से मोदी जी को याद दिलाया उनका अपना वादा, जीत हुई पक्की। देखिए, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि एक परमवीर चक्र विजेता ऐसे रेवाड़ी की रैली में आते हैं और संबोधन देते हैं। और देखिए, संबोधन जो था उनका बहुत ही आकर्षक था। अगर आप लोगों ने नहीं सुना है तो एक बार उस संबोधन को जरूर सुनिएगा। इतना अच्छा संबोधन है कि देखिए, जो भी वहाँ था मंत्रमुग्ध हो गया। और इस चीज़ का इतना ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा चुनाव से जस्ट पहले कि देखिए सरकार को भी इस विषय पर सोचना पड़ेगा। तो हम ये दोनों ही खबरें आज के अपने इस वीडियो में विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले आप देख सकते हैं आज की अमर उजाला की कटिंग है। सरकार ने अधिकारी और सैनिक में ही फ़र्क कर दिया, योगेंद्र यादव। देखिए, परमवीर चक्र विजेता बोले, onerankonepension का नारा देने वाली सरकार ने ही किया भेदभाव। कहा, भेदभाव को ख़त्म नहीं किया गया तो पूर्व सैनिक आंदोलन करेंगे। और देखिए, बहुत सारी इन्होंने बातें ऐसी कही हैं जो यहाँ पर बताई है कि देखिए, इतनी जो आपने बोला था, जो रेवाड़ी में आपने बोला था कि देखिए हम सबको onerankonepension देंगे, जितना भी पीएमआर है वो कुछ भी हो, देखिए उस टाइम आपको पीएमआर याद नहीं आया, लेकिन आज आपने पीएमआर के नाम पे सैनिकों को बांट दिया, अधिकारी और जवान में जो है सैनिकों को बांट दिया, जो पूरी तरह से भेदभावपूर्ण है। अगर एक्स सर्विसमैन है तो उनको एक्स सर्विसमैन की तरह ही माना जाना चाहिए। तो ये तो एक बहुत बड़ी खबर है और देखिए एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जरूर इसका भविष्य में आपको देखने का मिलेगा। चलते हैं दूसरी बड़ी जानकारी की तरफ। देखिए, दूसरी बड़ी जानकारी है ग्रुप एक्स केस को लेकर। orop2 जब से आया तो देखिए उन्होंने टेबल 7 और टेबल 8 में दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। टेबल 7 में उन्होंने बोला कि देखिए जो प्री 2016 है और जो पोस्ट 2016 है उनके लिए टेबल 8 बना दी, जिससे देखिए बहुत बड़ा डिफ्रेंशिएट पैदा हो गया। आप वन रैंक मैनी पेंशन करके इसको बुलाने लगे। तो देखिए यहाँ पर जो है AFT दिल्ली में 14 सितंबर 2023 को एक केस रजिस्ट्रेशन किया गया था, OA number 2727 of 2023। Petitioner हैं यहाँ पर ex J W Chittaranjan Das ji versus Union of India. अगर हम बात करें पेटिशनर के एडवोकेट्स तो आप देख सकते हैं अभय कांत उपाध्याय जी और जितेंद्र कुमार देव जी। देखिए ये दोनों एडवोकेट जो हैं voice of exserviceman society की तरफ से ही हैं। यहाँ पर इसमें देखिए एक एम ए मिसलेनियस एप्लीकेशन भी लगी हुई है और आज 18 सितंबर को इसकी लिस्टिंग थी। इसकी लिस्टिंग में जितनी जानकारी मुझे मिली है कि देखिए एम ओ डी को, रक्षा मंत्रालय को माननीय AFT ने नोटिस जारी कर दिया है कि देखिए आपको नोटिस का जवाब देना है, क्योंकि जब भी कोई कार्रवाई शुरू होती है, केस लिस्ट होता है, तो देखिए नोटिस जारी किया जाता है। ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि ये केस जो है एक्सेप्ट हो गया है और यहाँ पर एमओडी को नोटिस जारी कर दिया गया है कि आखिर ऐसा कैसे है, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको पुटअप करने हैं, फिर हमारी तरफ से भी डॉक्यूमेंट पुटअप किए जाएंगे और फाइनली जो होगा वो नेक्स्ट हियरिंग में आपको पता चल जाएगा। लेकिन अभी तक का जो लेटेस्ट स्थिति ये है कि देखिए एमओडी को लेटेस्ट जो है यहाँ पर जारी कर दिया गया है नोटिस। अब उनको उस नोटिस का जवाब देना है, अपने डॉक्यूमेंट्स पुटअप करने हैं। आगे इसमें जो भी फर्दर अपडेट्स आएगी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। लेकिन अभी तक स्थिति ये है कि दोनों ही केस जो हैं AFT में अभी लग चुका है और दूसरा जो orop के ऊपर ही रैली थी वो रैली बहुत ही सफल रैली हुई, मेगा रैली थी। ये दोनों जानकारी अगर आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।